आगे बात करते हैं economic and financial environment. तो देखो इकोनॉमिक में of course tax rate matter करता है, इन्फ्लेशन का रेट मैटर करता है, ठीक है, तो इन, ये तो मैटर करते ही करते हैं, बट इनके अलावा कुछ चीजें और है जो मैटर करती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें समझना है टाइप्स ऑफ economic सिस्टम। सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है क्योंकि किसी भी कंट्री का काम करने का जो फ्रेमवर्क है वो फ्रेमवर्क सबसे पहले बताएगा आपको कि वो कंट्री में आपका बिजनेस किस तरीके से और कैसे ग्रो कर सकता है। तो देखो स्टूडेंट्स, economic सिस्टम का मतलब हो गया बस एक सिस्टम, ठीक है, by which, by which people earn, और इसको बहुत ज्यादा डेप्थ में लेके जाऊंगा क्योंकि आप लोग ये तो डेफिनेटली जानते होंगे क्योंकि ऑलमोस्ट पिछले तीन चार साल से हर साल कहीं ना कहीं इसको बारे में पढ़ते आए हो, सुनते आए हो आप। तो पीपल अर्न देयर लाइवलीहुड, ठीक है। देखो एक कंट्री है, कोई भी कंट्री, आज आप एक मानो कि एक कंट्री बनी, एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि आ, मान लेते हैं कि अंटार्कटिका, अभी तक तो देखो ऐसे अलाउड नहीं है वहां पे किसी को भी रहना, लेकिन बस एजम्पशन ले लो कि वहां पे कुछ ऐसा हुआ कि अंटार्कटिका का कुछ पोर्शन मिला के एक कंट्री बना दी गई। कंट्री तो बन गई, वो ज्योग्राफिकली लोकेट भी हो गई वो। अब बात क्या आएगी कि वहां पे इसका धंधा, मतलब ये इसका कैसे इंतजाम किया जाए, इसके लिए कंट्री में एक economic सिस्टम बनाना पड़ता है ना। लेट्स सपोज मान लो आपके पेरेंट्स आपको कहते भाई चलो ठीक है, हमने सोफार इतना पैसा इकट्ठा किया था, हम आपको ये इतना पैसा दे रहे हैं, तुम अपना बिजनेस कर लो। आप बिजनेस तो करो, लेकिन बिजनेस कौन सा करोगे, सिस्टम बनाना पड़ेगा ना कि कहाँ पैसा लगाऊं, किन प्रोजेक्ट्स में लगाऊं जिससे कि मुझे एक अच्छी स्टडी अर्निंग्स आ सके। तो economic सिस्टम पूरी दुनिया के तीन पार्ट में डिवाइडेड होता है, ठीक है। या तो कोई कंट्री अपने आप को एक कैपिटलिस्ट इकोनॉमी या कैपिटलिज्म में रखती है, या तो कोई कंट्री अपने आप को सोशलिज्म या सोशलिस्ट इकोनॉमी बनाती है, या तो कोई कंट्री अपने आप को एक मिक्स्ड इकोनॉमी। तो मतलब दुनिया में जितनी भी कंट्रीज बनी है वो कंट्रीज तीन में से किसी एक तरह के economic सिस्टम को चूज करती है, ठीक है। Economic सिस्टम को चूज करने का मतलब है कि वहां पे इसकी व्यवस्था, मतलब वहां पे बिजनेस जो है वो कैसे चलेगी, क्योंकि देखो जॉब से पैसा नहीं आता, बिजनेस से आता है, क्योंकि बिजनेस है तो ही तो जॉब से ना। तो आप बिजनेस को कैसे अपनी कंट्री में ग्रो करने दे रहे हो, कैसे ऑपरेट करने दे रहे हो, वो आपके economic सिस्टम पे डिपेंड करता है।
तो वो कंट्रीज जो कैपिटलिज्म को फॉलो करती हैं स्टूडेंट, उन कंट्रीज में ज्यादातर आपने पढ़ा होगा what to produce, how to produce, for whom to produce. तो ये जितनी भी economic प्रॉब्लम्स हैं, इनके जो डिसीजन है कैपिटलिज्म के अंदर किसको दिए जाते हैं, ये दे दिए जाते हैं मार्केट को। तो अगर मैं आपसे कैपिटलिज्म की बात करता हूं तो कैपिटलिज्म एक फॉर्म ऑफ बिजनेस होता है जहां पे सारे डिसीजन किसके होते हैं, जहां पे सारे डिसीजन मार्केट के होते हैं, राइट। मार्केट डिसाइड करता है कि क्या बनाना है, कैसे बनाना है, किसके लिए बनाना है। लॉ एंड ऑर्डर और अदर नेसेसिटी यूटिलिटीज वाली जो चीजें हैं, एजुकेशन, हेल्थ, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, इसमें कुछ हद तक जो है गवर्नमेंट इंटरवीन कर लेती है। बाकी कपड़ा, खाना, ये सब जितनी भी ज्यादातर चीजें हैं वो सब कुछ कौन देखता है, मार्केट, प्राइवेट प्लेयर्स अपने प्रॉफिट के हिसाब से, ठीक है। तो ज्यादातर वेस्टर्न कंट्रीज में हमें कैपिटलिज्म देखने को मिलता है। जो कंट्रीज सोशलिज्म को फॉलो करती हैं, यहाँ पे एक तरीके से गवर्नमेंट की सुपरमेसी होती है। ज्यादातर जो देश के अंदर बिजनेस ओन किए जाते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं, वो वहां की सरकारें करती हैं, राइट। मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा कि प्राइवेट नहीं है, प्राइवेट तो होता है, और ऐसा नहीं है कि इसमें सरकार नहीं है, सरकार भी होती है, बट रोल कैपिटलिज्म में प्राइवेट का जो रोल होता है वो ज्यादा रहता है, सरकार का रोल कम होता है। सोशलिज्म के अंदर government has like greater role to play into the economic system, right? While private was allowed to some extent, जो प्राइवेट होते हैं they are allowed to some extent, उनको कुछ एक्सटेंट तक ही होता है, और अगर उनको कुछ करना भी है तो ज्यादातर चीजों के लिए they need to seek permission from the government, उनको गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी तभी हो सकता है। तो अगर हम बात करें चाइना की या मिडल ईस्ट की कंट्रीज की, ठीक है, या अफ्रीकन कुछ कंट्रीज की, या फिर कोरिया की, तो इन सब कंट्रीज में ज्यादातर क्या चलता है, सोशलिज्म, सरकारें ज्यादातर काम पे ध्यान देती हैं। अब अगर हम बात करेंगे मिक्स्ड इकोनॉमी की, तो मिक्स्ड इकोनॉमी एक ऐसा सिस्टम है जहां पे दोनों मिल करके काम करते हैं, ठीक है। अब अब आप समझोगे सर सोशलिज्म में भी कैपिटलिज्म तो था ही, कैपिटलिज्म के अंदर भी सोशलिज्म के कुछ फोर्ट थे ही, तो सारी इकोनॉमी, ऐसा नहीं है। मिक्स्ड में जो ये पोर्शन होता है ये सिग्निफिकेंट होता है, मतलब आप ऐसे समझो 50-50 हो गया एक तरीके से, ठीक है। और 50-50 भी क्या, बहुत ज्यादा चीजें जो होती हैं वो प्राइवेट के पास होती है, सरकार बहुत स्ट्रैटेजिक सिग्निफिकेंस की चीजें अपने पास रखती है। तो प्रेजेंटली अगर देखा जाए तो वर्ल्ड में जितने भी देश हैं वो सारे मिक्स economic मॉडल तक पहुंच चुके हैं, ज्यादातर वो उसी को चूज करके बैठे हुए हैं। चलो, तो economic environment, तो ये हमें सबसे पहले समझना जरूरी था कि क्योंकि आपको ये समझना जरूरी है ना कि उस देश की जो सरकार है उसका बिजनेस के टुवर्ड्स क्या है। अब अगर मान लो मैं चाइना में बिजनेस करने जा रहा हूँ जहां पे, या फिर मैं मिडिल ईस्ट में बिजनेस करने जा रहा हूँ जहां पे बिजनेस करने के लिए सरकार के साथ पूरी की पूरी परमिशन लेनी पड़ेगी क्योंकि सरकार का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा है, तो वहां पे बिजनेस करना थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है। लेकिन उसी जगह पे मैं मान लो किसी एक ऐसी कंट्री में जा रहा हूँ लाइक यूएस।
और फिर मान लो ऑस्ट्रेलिया, जहाँ पे मार्केट का रोल ज्यादा है, तो वहाँ पे बिजनेस को स्टैब्लिश करना मेरे लिए कंपेरेटिवली ज्यादा आसान हो जाएगा than these countries, right. तो there are the three types of economies: capitalism, communist and mixed economy. Communist is nothing but, uh, socialism as well. So in a capitalist economy such as that in Canada or Singapore, market forces determine the production and consumption. Okay, here the government does not interfere, uh, with the activities of private companies. On the other hand, in a communist, socialist or centrally planned economy such as North Korea or Cuba, the government owns and controls all the activities in the economy and the freedom of consumers is limited, right? क्योंकि जो वो बनाएँगे, जो वो प्रोड्यूस करेंगे, तुम्हें वही कंज्यूम करना है। मार्केट तो है नहीं कि कंपटीशन की वजह से तुमको नई नई चीजें लाके देता रहेगा, राइट। सरकार है तो जो सरकार ने बनाया है तुम्हें उतने में ही अपने कंजम्पशन को संभालना है। तो hence it is a challenge for a foreign private company to enter such economies. In between these two is a mixed economy such as India or France, where the government and private players coexist. Hence, uh, here the strategically important industries, जैसा कि मैंने आपसे कहा, are reserved for the government only. The economic system of foreign country has an impact on the degree of freedom with which companies can enter, set up their plant, undertake production and operate there. इससे डिपेंड करता है कि वहाँ पे अगर मेरे को एंटर करना है तो वहाँ पे क्या-क्या चीजें हैं जो मुझे देखनी समझनी पड़ेंगी, राइट। ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे एक छोटा सा कंपैरिजन दिया हुआ है कि बेसिस की बात करूँ तो meaning the private players have control over the ownership and production. Socialist की बात करें तो the government has control over the ownership and production. Mix की बात करें तो government and private players coexist, तो पहली चीज, ठीक है। नेक्स्ट है कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट, तो नो, कैपिटलिज्म में मैंने पहले ही बोला कि सब कुछ मार्केट पे, तो मार्जिनल कंट्रोल है, यहाँ पे कंप्लीट कंट्रोल है, और यहाँ पे जितना एरिया रिजर्व किया गया है, ठीक है, जैसे कि बस समझने के लिए करो, क्योंकि अब तो इंडिया भी अपने आप को लिबरलाइज करता जा रहा है और ज्यादातर सेक्टर्स के अंदर प्राइवेट आ चुके हैं, बट समझने के लिए रेलवेज का जो अभी भी काफी बड़ा जो पोर्शन है ना, वो सरकार के अपने हाथ में। मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं कह रहा हूं कि रेलवे प्राइवेटाइज नहीं हुआ है, रेलवे के अंदर भी प्राइवेट प्लेयर्स एंटर कर चुके हैं, लेकिन बहुत बहुत इनसिग्निफिकेंट है। अभी आने वाले 10-15 सालों में हो जाएगा तो तब तो हम अपनी नई थ्योरी पढ़ लेंगे। फिलहाल अच्छा, इससे पहले एटॉमिक के ऊपर, स्पेस के ऊपर सरकार ने पूरा अपना कंट्रोल किया हुआ था कि भाई बाकी बिजनेस करने करो, लेकिन डिफेंस और एटॉमिक इन सब चीजों में जो सरकार है उसका रोल रहेगा, प्राइवेट एंटर नहीं कर सकता। कंपटीशन इंटेंस है क्योंकि प्राइवेट के कैपिटल के अंदर सबको अलाउड है बिजनेस करना, तो सब लोग बिजनेस करेंगे तो कंपटीशन इंटेंस आएगा। सोशलिज्म की बात मैं करता हूं तो यहाँ पे क्या होगा कि बहुत लो, क्योंकि मेजर तो सब कुछ गवर्नमेंट का है, तो जब सब कुछ गवर्नमेंट का है तो कंपटीशन होगा नहीं, और यहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट दोनों में कंपटीशन चलता है। अब देखो ना, जियो और एयरटेल जैसे जैसे बढ़ते चले गए तो सरकार का जो, जो टेलीकॉम का सर्विसेज था बीएसएनएल, एमटीएनएल, वो ऑलमोस्ट ना के बराबर बच गया। तो यहाँ सरकार और प्राइवेट दोनों में कंपटीशन चलता है। मोटिव, इसका प्रॉफिट है, इसका वेलफेयर है, इसका बैलेंस होता है कि प्रॉफिट भी होना चाहिए लेकिन साथ में सोशल वेलफेयर भी होना चाहिए, इकोनॉमी में लोग सफर ना करें।
प्राइसेस की बात की जाए तो यहाँ पे मार्केट फोर्सेस के बेसिस पे प्राइसेस डिटरमिन होते हैं। मैं बस रिकॉल करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे पता है आप लोग को ऑलरेडी आता है। तो और ये मार्केट फोर्सेस क्या होते हैं? डिमांड एंड सप्लाई, ठीक है। तो कैपिटलिज्म के अंदर जो प्राइसेस डिसाइड किए जाते हैं वो किसके थ्रू किए जाते हैं? डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे। गवर्नमेंट डिसाइड्स द प्राइसेस, है ना। सोशलिज्म में गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे मार्केट फोर्सेस तो डिसाइड करती हैं, लेकिन स्टूडेंट को जो असेंशियल कमोडिटीज होते हैं ना, उनके प्राइसेस को सरकार रेगुलेट करती है। मान लो मिल्क है या कुछ इंपॉर्टेंट वेजिटेबल्स हैं, सीरियल्स हैं, पल्सेस हैं। अब ये कुछ ऐसी चीजें हैं ना जिसमें सरकार को इंश्योर करना पड़ेगा कि ऐसा प्राइस रहे कि ज्यादातर जो लोग हैं वो कंज्यूम कर ही लें, क्योंकि अगर इनके प्राइसेस बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो ये तो एक ऐसी चीज है जो हर घर की रिक्वायरमेंट है, राइट। तो इनके प्राइसेस बढ़ गए तो जो बेसिक सर्वाइवल कंजम्पशन है वो भी एक चैलेंज हो जाएगा। तो इसे गवर्नमेंट यहाँ पे रेगुलेट करना जानती है कि कुछ चीजें जिनको रेगुलेट करे। अब इसका मेरिट क्या है? Intense competition leads innovation and better quality products, right. देखो, क्योंकि मुझे पता है I am not the only teacher who can teach international business. Okay, so what I will do, I will try my best student, मैं अपना पूरा पोटेंशियल लगा दूंगा हर एक वीडियो को इस तरीके से बनाने में, so that it can be as much as informative, okay, and engaging, right. क्योंकि मुझे पता है कि अगर जहां मैंने थोड़ा सा इंटरेस्ट लूज किया या कॉन्सेप्ट्स को ऐसे ऐसे बताना शुरू हो गया, वहां I will lose my customers, क्योंकि यहां मार्केट के अंदर मैं अकेला नहीं बैठा, यहां मार्केट के अंदर एन नंबर ऑफ प्लेयर्स बैठे हैं जो इन वीडियोस को रिकॉर्ड करेंगे और स्टूडेंट्स को टैप करने की कोशिश करेंगे, राइट। तो मैं कोशिश करूंगा कि हर बार जो वीडियो रिकॉर्ड करूं, इंफॉर्मेशन आपसे शेयर करूं, वो अप टू डेटेड रहे, एग्जांपल्स यूज अच्छे से करूं, क्योंकि देखो हम फिजिकली इंटरेक्ट नहीं हो रहे, आप ये वीडियोस देख करके समझोगे हर एक कॉन्सेप्ट को, तो वीडियो ऐसी बनानी पड़ेगी कि वो चैलेंजिंग ना हो, आप उस वीडियो को पूरा पूरा देख सके, राइट। सो यहाँ पे तो देखो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है क्योंकि सरकार कर रही है। अब यहाँ पे दोनों के फीचर कंबाइन हो जाएंगे, राइट, कि कंपटीशन की वजह से देखो इंडिया है, कंपटीशन की वजह से चीजें अच्छी भी हो रही हैं, क्योंकि सरकार है तो सरकार कोशिश कर रही है कि जो लोग सरकारी एम्प्लॉयज हैं वो उनको अच्छी सैलरीज भी दी जाए, तो दोनों चीजें वो बैलेंस करके चलती हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे लास्ट में डीमेरिट्स की, तो concentration of economic and power in the hands of few. ये तो बात बिल्कुल सही है कि इनकम और पावर जो है वो कुछ ही लोगों के हाथ में कंसंट्रेट हो जाती है, सबको नहीं मिलेगी, वो only few has this, right, ठीक है। Slows down technological advancement and even lazy people are rewarded, है ना। अब देखो गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर क्या होता है, आप भी देखते हो इस बात को कि बहुत से लोग होते हैं जो उतना अच्छे से काम नहीं कर रहे होते ना, उतना इफेक्टिवली काम नहीं कर रहे होते, बट स्टिल क्योंकि गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर है, ठीक है, प्रमोशन के थ्रू ही या जैक्स के थ्रू किसी ना किसी थ्रू उनका प्रमोशन हो जाता है, तो हमें ये लगता है कि यार ये तो डिजर्विंग नहीं है, और डिजर्विंग नहीं भी है तो भी उनको काम मिल गया, उनको अच्छा काम मिल रहा है, अच्छी सैलरी मिल रही है। तो ये थोड़ा सा चैलेंज होता है इसके अंदर। और conflict between government and private players, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट कैसे आते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट अपनी जो स्ट्रैटेजी लेके आती है प्राइवेट के लिए वो कितनी फ्रूटफुल होगी प्राइवेट को देखना पड़ता है। तो कहने का मतलब स्टूडेंट्स ये है कि जब आप किसी भी कंट्री में बिजनेस लेकर के जाएंगे तो वहां पे आपको सबसे पहले ये देखना पड़ेगा स्टूडेंट्स कि वहां का कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और मिक्स जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये environment कैसा है, राइट, कि उस कंट्री में कौन सा economic सिस्टम है, कैपिटलिज्म है, सोशलिज्म है या मिक्स है। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि जिन कंट्रीज में कैपिटलिज्म और मिक्स्ड है वहां पे अगर आप जाकर के बिजनेस करेंगे तो जो चांसेस हैं of success of your business are high, ज्यादा चांसेस है कि आपका जो बिजनेस है वहां पे क्या हो जाएगा, सक्सेसफुल हो जाएगा, बढ़िया चल जाएगा। लेकिन सोशलिज्म में क्योंकि सरकार वहां पे ग्रो करने नहीं देना चाहती, then it will be a challenge कि वहां पे शायद आपका बिजनेस थोड़ा ऑन एंड ऑफ करके सफर करे। तो this is the thing, right. चलो, तो ये हो गया economic, ठीक है। अब देखो economic इंडिकेटर्स हमें कुछ दे रखे हैं, वो जरा हम समझ लेते हैं। जैसे economic indicators are major statistics that tells us about the state and performance of an economy, right? So they help us to make decision policies the future for growth and development of the country. These include such as GDP, employment, interest rate, right? अब देखो स्टूडेंट, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूँ जिससे ना आपको शायद आइडिया लग जाएगा कि ये economic और इंफ्रा जो इंडिकेटर है क्या है। अच्छा एक बात बताओ, आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा आपके फ्रेंड्स या आपके रिलेटिव्स, आपका बड़ा भाई, बड़ी बहन या कोई भी आपके नोन में आपने सुना होगा कि फॉरेन स्टडीज करने जाना चाहते हैं। आप में से ही बहुत से स्टूडेंट्स होंगे जो लोग बैचलर्स कर रहे हैं और बैचलर्स के बाद आप चाहते होंगे कि आप फॉरेन स्टडीज के लिए जाना चाहें। आप में से जो भी फॉरेन स्टडीज के लिए जाना चाहता है, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट्स हैं आप, आप में से कोई भी अगर आपको लगता है फॉरेन स्टडीज के जाना है तो देखो मेरा नाम है नितेश वर्मा, ठीक है भाई, आप एक बार डाल देना नितेश वर्मा, ठीक है, शक्ल से पहचान जाओगे, कहीं ना कहीं दूसरे तीसरे चौथे नंबर पे मैं नहीं मिलूंगा, तो ऐसे करके डाल देना कोरा, ठीक है। उसके बाद आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, ठीक है, मेरे बारे में, क्योंकि कोरा के ऊपर मैं एक्टिवली काफी सारे आंसर्स करता रहता हूँ। तो आप में से जो भी फॉरेन स्टडीज के लिए जाना चाहता होगा तो मुझसे कंसर्न ले लेना, क्योंकि मेरे अच्छे लिंक्स हैं फॉरेन के अंदर, काफी सारी कंट्रीज के अंदर मेरे अच्छे लिंक्स हैं, तो मैं डेफिनेटली आपको हेल्प कर पाऊंगा। चलो आगे बात करते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपने सुना होगा कि फॉरेन स्टडीज के लिए बहुत से लोग हैं जो जाना चाहते हैं, ठीक है। अब एक मेजर कंट्री सोचो सुन क्या होते हैं, लोग कहते हैं कि that we are going to USA, ठीक है, और इधर we are going to Canada. अब तो मुझे लगता नहीं अगले चार पाँच छह साल कोई कनाडा जाना चाहेगा, एंड देन ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, न्यूजीलैंड, ठीक है, के अलावा UK and to some extent आपने सुन लिया होगा जर्मनी, है ना। तो मेजर ये कर, मैं ऐसा बिल्कुल, और जब मैं कुछ बात कहता हूँ तो उसका मतलब नहीं यही है, मैं कहता हूँ मेजर, इसके अलावा भी चीजें, मेजरली ये कंट्रीज है जहां पे लोग जो है वो जाना चाहते हैं। रीजन क्या है कि हम इन कंट्रीज में जाकर के अपनी पढ़ाई करना चाह रहे हैं। यूरोप इतना सुंदर है, इतना सुंदर है, लेकिन यूरोप नहीं जाना चाह रहे हैं, ठीक है। जाना चाहिए, मैं तो रिकमेंड करूंगा बिल्कुल जाना चाहिए, बट जा रहे हैं यहाँ पे क्यों? स्टूडेंट देखो, सबसे पहले मुझे ये देखना है कि कहाँ पढ़ाई के बाद, पढ़ाई के बाद कहाँ मुझे जॉब्स मिलना आसान होगा। जॉब स्टूडेंट वहां आसान होती है जिस देश के अंदर बिजनेस ज्यादा होते हैं, जितने बिजनेस होंगे उतनी जॉब्स क्रिएट होंगी। ऑफ कोर्स जिस देश में बिजनेस ज्यादा होंगे उस देश का जीडीपी ऑटोमेटिकली ज्यादा होगा। बस हियर इज योर आंसर कि इन कंट्रीज को इसलिए प्रमोट किया जाता है, इन कंट्रीज में ज्यादातर लोग इसलिए जाते हैं क्योंकि ये कंट्रीज वो हैं जिनके जीडीपी हमेशा आपको टॉप टेन में दिखाई देंगे, ठीक है। यूरोप के अंदर बहुत अच्छी अच्छी कंट्रीज हैं, बहुत सुंदर सुंदर हैं, लेकिन क्योंकि उनके जीडीपी ज्यादा नहीं है तो इसलिए उनको इतना प्रमोट नहीं किया जाता, उनमें जुगाड़बाजी ज्यादा नहीं होती, इसलिए वो प्रमोट नहीं हो पाते, और एक लैंग्वेज का भी कहीं ना कहीं बैरियर आ जाता है। और अगर ये बोला जाता है कि वहां पे अनएम्प्लॉयमेंट इतना है, वहां पे ये इतना है, तो मैं आपको एक बात बताता हूँ, जिस देश में आपको वहां भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। इट्स जस्ट क्योंकि आप यहाँ पे रहते हो and you know how to deal with it, ठीक है, और आपके ऊपर कभी आई ही नहीं तो डील करोगे क्या, तो इसलिए आपको लगता है कि इंडिया अच्छा है। लेकिन आप जब फॉरेन जाओगे, फ्रांस में अगर गोली चल गई तो वो गोली फ्रांस में चलेगी तो ऐसा लगेगा गोली नहीं, न्यूक्लियर बॉम्ब फोड़ दिया किसी ने, वो फ्रांस में तो गोली चल गई अब नहीं जाएंगे पढ़ने। अरे इंडिया में आए दिन लोगों को कहीं भी रोक में उड़ा देते हैं। तो आप समझ रहे हो जीडीपी का एक बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि आपको पता है कि पढ़ाई करने के बाद जितना ज्यादा देश में बिजनेस होंगे जॉब मिलना आसान हो जाएगा, राइट। तो यही आ गया। कंट्री में एम्प्लॉयमेंट कितनी है, इन्फ्लेशन महंगाई कितना चल रहा है कंट्री के अंदर, consumer price index is important, क्योंकि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स स्टूडेंट आपको बताता है कि कोई कंट्री आपके रहने लायक है या रहने लायक नहीं है, तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स आपको ये चीज बताता है, राइट। फिर उस कंट्री की पर कैपिटा इनकम कितनी है, स्टॉक मार्केट से रिटर्न कितने, ये सारी चीजें economic इंडिकेटर्स में काउंट की जाती है। इंफ्रा, ऑफ कोर्स बिजनेस करने के लिए इंफ्रा बहुत जरूरी है। अब कल कोई कोई मुझे ये बोले कि भाई काम करो इथियोपिया में जाके बिजनेस कर लो, तो यार इथियोपिया में बिजनेस चैलेंज है, सूडान में बिजनेस चैलेंज है, चाड रिपब्लिक में बिजनेस चैलेंज है। अभी तक वो कंट्रीज बिल्कुल आप कह सकते हो कि अंडर डेवलप्ड है।
स्कोप अभी बहुत कम है उन कंट्रीज के अंदर, इंफ्रा है ही नहीं, तो तुम अगर वहां पे बिजनेस जाके करोगे ना तो बहुत दिक्कत आएगी तुम्हें बिजनेस को सेटअप करने में, बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे। अब जैसे चाइना है, अब चाइना में जाके बिजनेस करो तो इंफ्रा वाइज कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ना कम्युनिकेशन के लिए प्रॉब्लम है, ना ट्रांसपोर्टेशन में प्रॉब्लम है, ना बैंकिंग प्रॉब्लम है, ना पावर सेक्टर प्रॉब्लम है, ना वाटर सिस्टम प्रॉब्लम है, सब कुछ आपको फुलफिल्ड मिलेगा, इतना मिलेगा जितने आपकी जरूरत नहीं उससे ज्यादा वो आपको अवेलेबल कराएंगे। दैट मीन्स बिजनेस के ग्रो होने के जो, जो चीजें चाहिए वो ज्यादा है। तो मुझे अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए जिस कंट्री में मैं जा रहा हूँ वहां का इंफ्रा देखना पड़ेगा। अब जैसे इंडिया के अंदर transportation system improve day by day हो रहा है, बट अभी भी चैलेंज है एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रैफिक की वजह से, पॉपुलेशन की वजह से, और क्योंकि रोड्स अच्छी नहीं है उसकी वजह से we have to face a lot of challenges, right. तो ये एक चैलेंज होता है। तो इंफ्रा भी हमें देखना पड़ता है बहुत इंपॉर्टेंटली कि जिस देश में हम जा रहे हैं वहां का इंफ्रा कैसा है, जिस हिसाब का इंफ्रा होगा उसके अकॉर्डिंग ही वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को अट्रैक्ट कर सकता है, राइट स्टूडेंट्स। तो ये कुछ इंडिकेटर्स और कुछ हमने फैक्टर्स पढ़े इंटरनेशनल बिजनेस एनवायरनमेंट को इंपैक्ट करने वाले कि क्या-क्या फैक्टर्स है, कौन-कौन से इंडिकेटर्स है स्टूडेंट। तो ये हमारा पार्ट वन था, ठीक है, जिसमें हमने बात करी किस चीज की कि आपके पास क्या-क्या चीजें हैं, कैसी कैसी रहेंगी। सेकेंड पार्ट के अंदर हम बाकी जो और डिटेल्स है, बाकी और जो एनवायरनमेंट्स हैं उनके बारे में बात करेंगे और उनसे ओवरकम करने के क्या तरीके हैं उनके बारे में बात करेंगे। I just request you guys, अच्छे से सारे सारे वीडियोस को देखा करो, समझा करो, आपको ए टू जेड सारी चीजें समझ में आएंगी, राइट। चलो बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।